हेलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको डोट ट्रिक्स बताऊंगा एक ट्रिक है जिसके तुरू आप क्रेडिट काड की लिमिट को बिल्कुल फ्री में बैंक एकॉन में ट्रांसफर कर पाएंगे और पूरे गैरंटिट पांच जार जरुवत नहीं है ओवल दी कॉल आपकी लिमिट आपके काड में इंक्रीज कर दी जाएगी तो बहुत ही जबलस्त वीडियो होगा अगर आपको क्रेडिट काड टू बैंक करना है फ्री में साथी पांच परसेंट की हिसाब से पांच जार रुपे का पूरा कैस बैक कमाना ह तो वीडियो को बिल्गुल भी स्किप मत किजिए शुरू से लेके लास तक जरूर देखिए चलिए बिना किस दरी के वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा मेरे चैनल पर फर्स टाम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को तुरण सब्स्राइ कि आज ही जोइन कर लीजे यहां पर आपको है तरह के जबल्दस लूट आफ़र्स अर्निंग केंबेंस के अपडेट्स जबल्दस शॉपिंग डिल आफ़र्स मिलते हैं जहां से आप अच्छा बेनिफिट निकाल पाएंगे चलिए बिना किसी दिरे के वीडियो को शुरू 40,000 पारेज्जी कैश्ब्च कार्ट की लिमिय्ट है 20,000 ऑब 200 कैश्बैक कार्ट से हर महीने आप 5000 उपैप कमा सकते हैं पांच परूसंड की इसाफस या नि एक लाग-णुरूपे कीजे 5 परश courts परूसंड के इसाफसे 5,000 उपेंग आपको कैश्बच मिल जायगा मेरे पास लेकिन मेरी SBA cashback card के limit जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं केवाल 20,000 रुपए है तो 20,000 से तो मैं 5,000 रुपए महिने का cashback कमा नहीं सकता तो अब यहाँ screenshot में देखिए मेरे SBA simplyly card के limit हो गए 94,000 और मेरे SBA cashback card के limit हो गए 70,000 यह कैसे हुआ यह instantly हो गया आपको बता दूँ एक SBA customer SBA के तीन credit card ले सकता है और मेरे पास SBA के तीन card है एक SBA simply click दूसरा है Paytm SBA और तीसरा SBA cashback card Paytm SBA card मेरी limit है 26,000 रुपए तो मैंने सोचा क्यों ना मैं Paytm SBA card को बंद करवा दूँ और उसकी limit को SBA card में transfer करा लूँ तो मैंने Paytm SBA card को close करने की request कल रात को डाली थी और आज सुबे मुझे SBA card की तरफ से call आया उन्होंने कहा कि सर आपकी card को close मत कराईए आपको अगर Envel fee charge होती है तो आप हमें phone कीज़े हम मुझे reverse कल देंगे लेकिन अभी March तक तक तो आपको Envel fee भी charge नहीं होने वाली है मुझे इस साल Envel fee जो charge की गई थी 500 plus GST की Paytm SBA card पे वो भी मेरी reverse हो गई थी तो उन्होंने कहा आपको अगर March में फिर से Envel fee लग जाती है तो हम मुझे reverse कल देंगे आप सिर्फ हमें call कीजेगा या फिर हम आपकी card को lifetime free भी कल देंगे पर आप card को close मत कराईए तो मैंने उनसे कहा ठीक है मैं एक सर्ट पे card को close नहीं करवाँगा मेरे SBAI simplyly card में 1,44,000 रुपए की limit है अप उस card से 50,000 रुपए की मेरी limit मेरे SBAI cashback card में transfer करा दीजे क्योंकि मैं SBAI cashback card को सबसे ज़्यादा use कलता हूँ otherwise मैं PTM SBAI card को close कल दूँगा और उसकी limit अपको transfer करनी पड़ेगी तो उन्होंने कहा ठीक है instantly customer care executive ने मेरे SBAI simplyly card से 50,000 रुपए निकाल के मेरे SBAI cashback card में डाल दीए तो जैसा मैंने दिखाया 1,44,000 रुपए की limit कट के होगे 94,000 SBAI simplyly card में और SBAI cashback card की 20,000 रुपए की limit इंक्रीज होके होगे 70,000 की limit तब इस limit को use करके मैं 5,000 रुपए हर मेने का cashback बड़ी आसानी से कमा लूँगा अभी तक देखिए 3,000 रुपए का cashback मैंने और SBAI cashback card से इस मेने कमा लिया है इसके बाद आप यहाँ पर कुछ transactions देखिए यह मैंने आज ही limit increase होने के बाद किये हैं 40,000 रुपए के transaction किये हैं जहाँ पर मुझे 5% के इसाफ़ से 2,000 रुपए का cashback मिल जाएगा तो इस मेने का पूरा 5,000 रुपए का cashback मैंने लूट लिया है आप भी इस तरह से 5,000 रुपए का cashback कार्ड से cashback लूट सकते हैं कैसे लूटेंगे चलिए अब आपको बताते हैं अगर आपके पास cashback कार्ड नहीं है तो इसको apply करने के link आपको description में मिल जाएगी आज तक का सबसे जवलदस कार्ड आएए मैंने मेरे कार्ड और अपने वाइफ के कार्ड से आज तक करीब 50,000 रुपए का cashback कमा लिया है मुझे तो ये कार्ड अभी 3-4 महीने पहले ही मिला था मेरी वाइफ का कार्ड करीब 8-9 महीने पुराना है सिर्फ इतने महीनों में 50,000 से ज़्यादा का cashback हमने इस कार्ड से ले लिया है तो आप आज ही अपना s-back cashback कार्ड अप्लाई कर लिजे अगर आपको s-back cashback कार्ड नहीं मिल रहा है क्योंकि ये कार्ड जल्दी से सबको नहीं मिलता है तो आप s-back का simply click card पहले ले लिजे ये कार्ड आराप से मिल जाता है इस card में भी आपको 1.25% का cashback on any spends मिल जाता है तो दोस्तों ये 5,000 रुपे का cashback मैंने कहां से कमाया है ये transaction दोस्तों मैंने किये 20 application पे 20 application अगर आपके पास नहीं है तो link description दे दिए आज ही sign up कर लिजे अगर आपके पास GST number है तो GST number देगे अगर आप sign up करेंगे तो आपको 500 रुपे का cashback भी मिलेगा उस 500 रुपे के cashback को आप credit card limit को free में bank account में transfer करने में use कर सकते हैं आपको किसी भी तरह का कोई charge नहीं लगेगा मेरे पास आप देख सकते साड़े 12,000 रुपे से ज़्यादा का 25 cashback है इसे मैं use करता हूँ अपनी credit card के limit को free में bank account में transfer करने में यहाँ पे आपको 1.53% का charge लगता है credit card limit को bank account में transfer करने पे लेगिन अगर आपके पास 25 cashback होंगे तो उन्हें redeem करके आप इस charge को wave of कर सकते हैं तो free में आपके limit bank account में transfer हो जाती है और 5 minute भी नहीं लगते यहाँ पे आपने transfer complete किया तुरंद आपके bank account में पैसे आ जाते हैं इसी तरह देखे मैंने 40,000 रुपे से ज़्यादा का transfer आज किया है instantly सारे पैसे मेरी वाइफ के bank account में आ भी गए और s-back cashback card पे यह merchant show करता है इस merchant पे पूरे 5% का cashback मिल रहा है मैं पिछले महिने से यह trick यूज कर रहा हूँ इसलिए मैंने आज भी 40,000 रुबे के transfer किये 2000 रुबे का मुझे cashback दो दिन बाद मिल जाएगा अभी यह unbuild transaction है तो 25 application को आज ही download करके install कर लीजे free में bank account में transfer कीजे s-back cashback card से और पूरे 5% का cashback कमाईए एक लाग रुबे की limit आप bank में ले लेते हैं तो आपको पूरे 5,000 रुबे का cashback मिल जाएगा पर मैं recommend करूँगा आप छोटे छोटे transaction कीजे 5,000, 10,000 के और वो भी आप अपने risk पे कीजे मेरा काम आपको trick बताना in case आपके पैसे stuck हो जाता किसी कारण से तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी मैं तो यह transaction करता हूँ मेरे तो आराम से हो रहे हैं क्योंकि आपको यहाँ पे full KYC करनी पड़ती है तो इस तरह से दोस्तों मैंने अपनी cashback कारण की 20,000 रुपए की लिमिट को 17,000 रुपए भी instantly करवा लिया और फिर उस कारण को यूज करके आराम से 5% के हिसाब से अच्छा खासा cashback भी कमा लिया लिमिट भी bank account में आ गई उस लिमिट को मैं मोबी की केक्स्ट्रा में इंवेस्ट कर दूँगा 30 दिनों तक वहाँ पर रखूँगा तो 50,000 रुपए भी मैंने रख दिये तो 500 रुपए का cashback मुझे मोबी की केक्स्ट्रा से मिल जाएगा मैंने अभी देखिए 2,00,000 रुपए मोबी की केक्स्ट्रा में इंवेस्ट कर रखें है हल दिन का मुझे इंट्रेस्ट मिलता है जिसे मैं बैंग में ले लेता हूँ और आने वाले वीडियो में दोस्तों मैं अपने गोशेट्स कार्ड का अन्बॉक्स करके आपको दिखाओंगा गोशेट्स कार्ड मेरा फि backward कार आज इस card को apply करेंगी तो 2500 का आपको instant cashback मिल जाएगा यानि 7500 रुबे का आपको चार्ज एक बाद देना पड़ेगा लेकिन एक साल में 50 ज़र मेने के साब से 6 लाक रुबे credit card के limit आप free में इस card में add कर सकते हैं और फिर इस card से पैसे निकालने के कई सारी ट्रिक्स है जो मैंने already बताई है तो पैसे निकालने पर आपको extra 1.5% का cashback इस card पर मिल जाएगा तो आज ही आप इस card को भी apply कर लिजे आज से कब दो information अच्छी लगी होगी वीडियो के एक like करना ना बुले